Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हाजिर हो चुके होंगे इस प्यारे से सेशन में, इस प्यारी सी वीडियो में। सो, हमने स्टार्ट किया है हमारा नियंत्रण एवं समन्वय वाला पार्ट और फाइनली इसमें ये पढ़ना तो बनता है किसके बारे में, जंतु तंत्रिका तंत्र के बारे में। सो, आज के सेशन में हम जंतु तंत्रिका तंत्र पढ़ेंगे। ये वाला सेक्शन थोड़ा सा बड़ा है, सो, मैंने इसे टू पार्ट में डिवाइड किया है ताकि आपके लिए पढ़ना थोड़ा सा आसा, आसान हो जाए। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। इसे स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी को कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ, जानकारी देना चाहती हूँ हमारे चैनल के बारे में, मैग्नेट ब्रेन्स के बारे में। सो, बेटा बहुत ध्यान से सुनिएगा, यदि क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक आप इनमें से किसी भी क्लास में है ना, so Magnet Brains Hindi medium channel से आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना होगा और ना ही किसी तरह की कोई पेमेंट करनी होगी, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम पांच स्टेट बोर्ड को कवर करते हैं, जैसे UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board, ये पांच स्टेट बोर्ड को कवर करते हैं। और हमारे चैनल पर जितनी भी चीज़ें आपको मिलती हैं वो सब अरेंज फॉर्मेट में मिलती है, जहां बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम लेकर चलते हैं और आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। अब बात आती है कि मैम जो आप हमें पढ़ा रहे हैं और जो आप हमें पढ़ा चुके हैं सबके नोट्स हमें कहाँ से मिलेंगे। सो बेटा जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ और जो मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ सबके नोट्स की लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहाँ से बेटा आप ई नोट्स और ई बुक दोनों ही चीज़ें डाउनलोड कर सकते हैं। और यस, हमारा एक इंग्लिश मीडियम चैनल भी है जहाँ इंग्लिश में स्टडी करवाते हैं। सो अगर आप में से कोई बच्चे इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है, सो भाई वो हमारे अंग्रेजी माध्यम वाले चैनल पर जाकर केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की क्लासेस सब कुछ वहाँ पर मिलता है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हमारे सेक्शन को, नियंत्रण एवं समन्वय, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के बारे में। सो बात कुछ ऐसी है, पहली बात तो ये नियंत्रण शब्द का मतलब क्या है, इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है वो तो हम चैप्टर ओवरव्यू में जान चुके हैं, लेकिन ये नियंत्रण एवं समन्वय हमें किन चीज़ों के बारे में बताता है। तो भाई हमारे शरीर में कुछ शरीर के भाग ऐसे हैं, कुछ हमारे बॉडी के पार्ट ऐसे हैं जो किस चीज़ में हेल्प करते हैं, कंट्रोल में, है ना, यानी कि किस चीज़ में हेल्प करते हैं भाई वो, सो वो हेल्प करते हैं कंट्रोल करने में, यानी नियंत्रण करने में। क्या कहा मैंने आप सभी से, लिख के बताती हूँ पूरा कि बेटा हमारे बॉडी के यानी कि हमारे शरीर के बेटा कुछ ऑर्गन्स, हमारे शरीर के कुछ ऑर्गन्स यानी कि अंग ऐसे हैं ना जिनके बारे में हम बोल सकते हैं कि ये क्या करते हैं, उसका नियंत्रण करते हैं और उनका आपस में एक दूसरे से क्या होता है, एवं इनका आपस में एक दूसरे से क्या होता है, समन्वय होता है, कोऑर्डिनेशन होता है। अच्छा एक बात बताओ, अगर हमारे बॉडी में कोई ऐसा पार्ट ना हो जो चीज़ों को कंट्रोल करे तो चीज़ें कंट्रोल हो जाएंगी। हमें भूख लगना, हमें प्यास लगना, हमारे शरीर के अंगों का, आंतरिक अंगों का काम करना, उसे नियंत्रित करना, हमारे कामों को नियंत्रित करना, ये सब करने का काम हमारे शरीर का कोई ना कोई सेक्शन तो कर रहा होगा। कोई ना कोई सेक्शन, कोई ना कोई पार्ट ऐसा होगा जो सबको नियंत्रित कर रहा होगा। जैसे स्पाइनल कॉर्ड, ये कई सारी चीज़ों को नियंत्रित कर, कंट्रोल करने का काम करती है। रिफ्लेक्स एक्शन को भी कंट्रोल करने में हमारी हेल्प करती है, जिसके पीछे एक कहानी है। केवल रिफ्लेक्स एक्शन का काम यही नहीं करती है। हमारे मस्तिष्क की बात करें तो मस्तिष्क भी क्या काम करता है, हमारे शरीर के कई सारे काम ऐसे होते हैं जिसे वो कंट्रोल करता है, चाहे भूख से संबंधित हो, प्यास से संबंधित हो, लव वाली फीलिंग, हेट वाली फीलिंग, उदासी यानी सैडनेस, शरीर का तापमान हो गया, सोने का चक्र, इन सारी चीज़ों को ये क्या करता है, नियंत्रित करता है। और हमारे शरीर के एक अंग का दूसरे अंग से क्या होता है, कोऑर्डिनेशन होता है, है ना। तो इस शब्द के बारे में आपको मैंने बताया है कि भाई हमारे बॉडी और शरीर के जो अंग होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं ना, वो हमारे शरीर को नियंत्रित करने में सहायक होते हैं और उनका एक दूसरे में समन्वयन भी स्थापित करते हैं या समन्वय भी स्थापित करने का काम करते हैं, है ना। तभी हमारे शरीर के जो अंग है, है ना, अगर ये एक दूसरे से समन्वय स्थापित नहीं करेंगे तो हमारी बॉडी ऐसे काम नहीं करेगी। शरीर इसी तरीके से काम करे, इसके लिए ये होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, ठीक है। ओके, अब मेरे ख्याल से आपको कहानी समझ में आ गई होगी। सो, चलो समझते हैं अब आपके एनसीईआरटी इस चीज़ को लेकर क्या कहती है, एनसीईआरटी का क्या रोल है। सो, एक बीज अंकुरित होता है, बिल्कुल सही। एक बड़ा सा ट्री कैसे बनता है, अगर मैं इस पे चर्चा करूँ तो भाई एक छोटा सा बीज होता है और वो अंकुरित होता है, फूटने लगता है और धीरे धीरे करके वो ग्रो करना स्टार्ट करता है और कई सालों बाद एक टर्न ऐसा आता है, एक टर्न तो नहीं बोलेंगे, एक ऐसा बोलेंगे, स्टेजेस ऐसी आती चलती हैं कि एक छोटा सा बीज एक बड़े से ट्री में कन्वर्ट हो जाता है। सो एक बीज अंकुरित होता है और वृद्धि करता है, बिल्कुल वो क्या होता है भाई, ग्रो करता है, ओके, है ना, वो ग्रो करता है। इसी के साथ और हम देख सकते हैं कि नवोद्भिद कुछ दिनों में गति करता हुआ मृदा को एक और धकेल कर बाहर ही आ जाता है। बिल्कुल सही बोला है कि भाई आज की ये नवोद्भिद कुछ दिनों में अगर हम बात करें तो ये कुछ ऐसी गति करता है कि ये मृदा, मृदा बोले तो भैया सॉइल है ना, मृदा बोले तो सॉइल को एक और धकेल कर बाहर ही आ जाता है। लेकिन यदि इसकी वृद्धि रुक गई हो तो ये गतियां पॉसिबल नहीं है।
जो ये चीज हो पाती है ना कि ये मिट्टी को एक साइड धक्का मार देता है, है ना, मतलब उससे भी बाहर आ जाता है, कई बार ऐसा ग्रो कर जाता है, इस तरीके का ग्रो कर जाता है। तो ये ग्रो इस तरीके का कब कर पाता है? जब वो पूरी तरह से मोशन में हो, गति की अवस्था में हो। मोशन मतलब वो फिजिक्स वाला नहीं, यहाँ पर जो गति की बात चल रही है वो एक पादप की गति, ग्रोथ से संबंधित है उसकी। अब मुझे एक बात बताओ, उसको सही समय पर सारा जितना पानी मिलना चाहिए वो मिल रहा होगा, उसको जो जो चीज़ें चाहिए होंगी ज़िंदा रहने के लिए प्लांट को, उसको सनलाइट मिल रही होगी, वो फोटोसिंथेसिस कर रहा होगा, भाई खाना वाना भी बना रहा होगा, है ना। तो ओवरऑल देखा जाए उसको हाँ, जिंदा रहने के लिए एक सजीव को जो जो चीज़ें करनी होती है वो सब कर रहा होगा। दैट्स वाई वो कॉन्टिन्यूसली क्या करेगा, ग्रो करेगा। और अगर वो ग्रो करेगा तो ये सारी चीज़ें तो होंगी ही, है ना। लेकिन यदि इसकी वृद्धि रुक जाती है, वो ग्रो होना ही बंद हो जाए, मैम वो ग्रो होना बंद क्यों हो जाएगा? भैया हो सकता है कि उसको पानी नहीं मिल रहा हो, न्यूट्रिशन नहीं मिल रहे हो, न्यूट्री सॉरी न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहे हो, उसको सनलाइट नहीं मिल रही हो कि वो खाना ही नहीं बना पा रहा हो, समझ रहे हो, स्पेस ही नहीं मिल रहा हो कि वो ग्रो कर सके, उसके पास न्यूट्रिएंट्स नहीं हो उसके रूट्स में, ऐसी बहुत सी चीज़ें जो हम बोल सकते हैं, है ना, कि अगर ये सब नहीं हो रही होंगी तो ऑब्वियसली भाई वो प्लांट ग्रो नहीं कर पाएगा। सो एक प्लांट ग्रो किस कंडीशन में कर सकता है? सुनो सुनो सुनो, उम्मीद करती हूँ कि सुन रहे होगे। कैसा लगा ये प्लांट? तो रुको रुको रुको, है ना, अच्छे से बना दूं मैं इसको, लगना चाहिए ना आपको कि मैंने प्लांट बनाया है। ये मैंने ऐसे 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 यूं इस प्रकार से इस तरीके से बनाया है। चलो अब देखो भाई क्या होता है, अब देखो भाई होता क्या है। सो बेटा होता यह है कि ये जो प्लांट है ना, होता यह है कि भाई ये जो प्लांट है इसमें जो रूट वाला सेक्शन होगा ये भी सही तरीके से ग्रो करना चाहिए, इसके बाकी के पूरे भाग भी, तब जाकर ये भी ग्रो करता है। तो हमने क्या जाना, एक बीज अंकुरित होता है भाई, छोटा सा बीज फूटता है, अंकुरित होता है और वृद्धि करता है। और हम देख सकते हैं कि नवोद्भिद कुछ दिनों में गति करता हुआ ही मिट्टी को एक और धकेल कर, है ना, बाहर आ जाता है। कहानी समझ में आ गई होगी, किन किन तरीकों से आता है वो तो मैं आपको अभी बताऊंगी। अब और चीजें जानते हैं, अभी छोटू सा इंट्रोडक्शन वाला पार्ट ही चल रहा है। ओके, अधिकांश जंतुओं में तथा कुछ पादपों में होने वाली कुछ गतियां वृद्धि से संबंधित नहीं है। ये लाइन समझना कि अधिकांश जंतु जो होते हैं उनमें, और कुछ प्लांट्स की अगर मैं बात करूं, है ना, कुछ प्लांट्स की बात करूं, इनमें होने वाली कुछ गतियां वो वृद्धि से रिलेटेड नहीं है, ग्रोथ से संबंधित नहीं है। एक दौड़ती बिल्ली, जैसे हम बोले ना हर चीज़ ग्रोथ से ही रिलेटेड है, ऐसा कुछ नहीं है बेटा, हर चीज़ ग्रोथ से रिलेटेड पॉसिबल ही नहीं है कि हर चीज़ ग्रोथ से रिलेटेड हो सकती है। सो एक दौड़ती बिल्ली, झूली पर खेलते बचते बच्चे, जुगाली करती हुई भैंस आदि यदि गतियां वृद्धि के कारण नहीं होती हैं। अगर हम बात करें कि एक जो बिल्ली है वो दौड़ रही है, उसकी ग्रोथ के कारण दौड़ रही है, नहीं है ना। झूले पर खेलते बच्चे हो जाएंगे, जुगाली करती हुई भैंस हो जाएगी, ये सब गतियां जो है ये वृद्धि के कारण नहीं हो रही, ग्रोथ के कारण नहीं हो रही। देखना, दिखाई देने वाली इन गतियों को हम जीवन के साथ क्यों जोड़ रहे हैं, क्यों जोड़ते हैं हम जो वृद्धियां हमें दिखाई दे रही है? तो इसका एक संभावित संभावित उत्तर यह है कि हम गतियों को जीव के पर्यावरण में आए परिवर्तन की अनुक्रिया सोचते हैं। जैसे बिल्ली इसलिए दौड़ी थी क्योंकि भैया इसने एक चूहा देख लिया था, इसको अपना खाना चाहिए था। अब इसने सोचा कि भाई इसको खाना चाहिए तो इसको क्या करना होगा, दौड़ लगानी पड़ेगी चूहे के पीछे। बिल्ली तो चूहा ही खाएगी, वैसे तो वो पता नहीं क्या क्या खा लेती है, लेकिन बिल्ली को हमने जनरली चूहे के पीछे भागते ही देखा हुआ है। तो बिल्ली का दौड़ना ग्रोथ का रीजन नहीं है, ये क्या रीजन है कि भैया इसको तो चूहा चाहिए था इसलिए दौड़ लगा रही थी। केवल यही नहीं, हम गति को सजीवों द्वारा किए गए एक ऐसे प्रयास के रूप में सोचते हैं जिसमें उनके पर्यावरण में हुए परिवर्तन उनके लिए बेनिफिशियल हो, लाभदायक हो। सूर्य के प्रकाश में पौधे क्या करते हैं भाई, वृद्धि करते हैं। सूर्य के प्रकाश की अगर मैं बात करूं, सनलाइट की, जो प्लांट्स होते हैं ना वो ग्रो करते हैं। बच्चे झूले से आनंद प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। भैंस जुगाली करती है ताकि भोजन छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाए और उनका पाचन भली भांति हो सके, डाइजेशन सही से हो सके। जब तेज रोशनी हमारी आंखों पर फोकस की जाती है या जब हम किसी गर्म वस्तु को छूते हैं तो हमें परिवर्तन का पता चल जाता है और इसकी अनुक्रिया में स्वयं को बचाने के लिए गति करते हैं, ऐसा प्रतीत होता है, बिल्कुल होता है। तो हमने ये पूरी कहानी जानी। पहले तो सजीव शब्द का यहाँ प्रयोग था, पहले पूरा एक्सप्लेन कर दूं मैं आपको कि ऐसा केवल यही नहीं है, अभी जो बिल्ली वाला एग्जाम्पल दिया केवल यही नहीं है, हम गति को सजीवों द्वारा किए गए एक ऐसे प्रयास के रूप में भी बेटा सोच सकते हैं जिनमें उनके पर्यावरण में हुए एनवायरनमेंट में चेंज के लिए भी वो बेनिफिशियल होता है। जैसे एक बात बताओ, प्लांट की बात करें तो प्लांट क्या करता है, वो ग्रो ही तब कर सकता है जब उसके पास क्या हो बेटा, सनलाइट हो। क्या कहा मैंने आप सभी से कि वो ग्रो ही कब कर सकता है, जब उसके पास क्या हो बेटा, सनलाइट हो, यानी कि सूर्य का प्रकाश हो। अगर उसके पास सनलाइट होगी तो वो क्या कर पाएगा, प्रकाश संश्लेषण, है ना बेटा? क्या कर पाएगा? सो ये कर पाएगा प्रकाश संश्लेषण। बच्चे झूले से आनंद प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। भाई बच्चा जब झूले पे बैठता, हम भी छोटे छोटे से थे, कितना मजा आता था ना। हम झूले पे बैठते थे, हमें ऐसा लगता था कि बस यही जीवन है। हाँ, अब हमें ये चीज़ इतनी अच्छी नहीं लगती, बचपन याद आता है, लेकिन हर चीज़ का एक टाइम होता है ना, इसलिए। अब नेक्स्ट आते हैं, भैंस जुगाली करती है ताकि भोजन जो है, उसका जो फूड है भाई वो डाइजेस्ट होने के लिए छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाए। और तेज रोशनी हमारी आंखों पर फोकस की जाती है, या जब हम किसी गर्म चीज़ को छूते हैं तो हमें परिवर्तन का पता चल जाता है, और इसी की अनुक्रिया में स्वयं को बचाने के लिए हम गति भी करते हैं। भाई ऑब्वियसली करते हैं ना। एक बात बताओगे, कॉमन सेंस लगाओ, अगर हमारा हाथ किसी गर्म चीज़ से टकराएगा उसको हम ऐसे वहीं रखेंगे क्या? नहीं ना, हम झटके से अचानक से उसे क्या कर लेंगे, पीछे। सो हमारे द्वारा हमारा हाथ उस चीज़ पर लगने से झटके से उसका पीछा करना, ये भी तो एक तरीके की गति हुई ना, हुआ कि नहीं? और ये अचानक हुई, समझे? हमें मतलब बहुत कम समय लगा सोचने में, हमारे ब्रेन ने फटाक से बोल दिया, स्पाइनल कॉर्ड ने हेल्प करी। यदि हम इसके बारे में और अधिक विचार करें तो ऐसा प्रतीत होता है कि पर्यावरण की अनुक्रिया के प्रति ये जो गतियां हैं ना, ये सावधानी से नियंत्रित की जा सकती हैं। यदि हम इसके बारे में और ज़्यादा विचार करें तो बिल्कुल ऐसा प्रतीत होता है कि पर्यावरण के अनुक्रिया के प्रति ये जो मोशन है या गतियां हैं, इसे नियंत्रित किया जा सकता है। पर्यावरण में प्रत्येक परिवर्तन की अनुक्रिया से एक समुचित गति जो है वो उत्पन्न होती है। जब हम कक्षा में अपने दोस्तों से बात करना चाहते हैं तो हम जोर से चीखने की अपेक्षा फुसफुसाते हैं और स्पष्ट रूप से कोई भी गति उस घटना पर निर्भर करती है तो इसे प्रेरित करते हैं। बिल्कुल सही बोला है, है ना। जनरली हम यही करते हैं अपने क्लास में। अतः इस तरह की नियंत्रित गति को पर्यावरण में भिन्न घटनाओं के अभिज्ञान से जोड़ा जाना चाहिए जो अनुक्रिया के रूप में गति करे। फिर से सुनेंगे, इस तरह की नियंत्रित गति जो कि बेसिकली कंट्रोल्ड होती है, सो इस तरह की नियंत्रित गति को एनवायरनमेंट में यानी पर्यावरण में भिन्न घटनाओं के, अलग-अलग घटनाओं के अभिज्ञान से जोड़ा जाना चाहिए जो अनुक्रिया के रूप में या अनुरूप में गति करे। दूसरे शब्दों में सजीवों को उन तंत्रों का उपयोग करना चाहिए जो नियंत्रण एवं समन्वय का काम करते हैं। सिंपली यही कहना चाहिए। हम डायरेक्टली ये बोल देते हैं कि भैया क्या होना चाहिए, सो सजीवों को कुछ तंत्रों का प्रयोग करना चाहिए। हमारे बॉडी सिस्टम है ना भाई, हमारे पास तो सिस्टम है, हमारा ऑर्गन सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, हमारा nervous system है, हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है, समझ रहे हो, तंत्र है ना हमारा पूरा, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, प्रजनन तंत्र, तो ऐसे करके तंत्र है। तो दूसरे शब्दों में, शब्द, शब्दों में सजीवों को उन तंत्रों को, तंत्रों का उपयोग करना चाहिए जो नियंत्रण एवं समन्वय का काम कर सकें।
बहुकोशिकीय जीवों में शरीर संगठन के सामान्य सिद्धांत को ध्यान में रखते हुए ये कह सकते हैं बेटा कि विशिष्टीकृत ऊतक का उपयोग नियंत्रण एवं समन्वय क्रियाकलापों में किया जाता है, है ना। तो हमने क्या देखा भाई, कुछ विशिष्टीकृत ऊतक है जिसका उपयोग ही किया जा सक जाता है जो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में क्या कर सके हेल्प। भाई हाँ बिल्कुल, शरीर के अंग अगर हेल्प कर रहे हैं तो हमारे ऊतक भी तो कर रहे होंगे जो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। किससे मिलकर बने होते हैं? तो ये बहुत सारी कोशिकाओं से बेटा मिलकर बने हुए होते हैं। ओके चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे जल्दी से। चलिए स्क्रीनशॉट डन सभी का। आगे बढ़े अब हम फटाफट से। तो बेटा अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा जंतु तंत्रिका तंत्र। सो बहुत ध्यान से सुनिएगा, जंतु में ये नियंत्रण तथा समन्वय तंत्रिका तथा पेशी ऊतक के द्वारा होता है। अब जंतु तंत्रिका तंत्र पढ़ रहे हैं, सो ऑब्वियसली हमें जानना होगा कि भाई हमारा जो nervous system होता है या हम जंतुओं में नियंत्रण, मैं हाईलाइट कर दे रही हूँ इन सभी पॉइंट्स को कि जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय बेटा जो होता है ना, ये तंत्रिका तथा पेशी ऊतक के द्वारा किया जाता है। आकस्मिक परिस्थिति में गर्म पदार्थ को छूना हमारे लिए क्या हो सकता है, खतरनाक हो सकता है। अच्छा, तो हमने पहले तो क्या जाना, जंतुओं में नियंत्रण और समन्वय जो होता है वो तंत्रिका द्वारा तथा पेशी ऊतक, पेशी ऊतक बोले तो बेटा जिसे हम मस्क्यूलर टिश्यू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सो जिसे हम मस्क्यूलर टिश्यू बोलते हैं, ठीक है। और इसी के साथ ये जो मस्क्यूलर टिश्यू होता है ये अकेला नहीं होता है, ये तीन प्रकार का, तीन तरीके का होता है। और वो कौन कौन सा है? सो भैया एक इसमें आती है रेखित पेशी, एक इसमें आती है बेटा अरेखित पेशी, एक क्या हो जाएगी रेखित पेशी, एक हो जाएगी अरेखित पेशी और एक क्या हो जाएगी हृदयक पेशी। कौन सी पेशी? कार्डियक यानी कि हृदयक पेशी। समझे? सो जंतु में नियंत्रण तथा समन्वय तंत्रिका तथा पेशी ऊतक द्वारा किया जाता है। और हमने जान लिया कि पेशी ऊतक जो है इंग्लिश में इसे मस्कुलर टिश्यू बोलते हैं। तीन तरह के ये होता है, हमारी बॉडी की मूवमेंट से ये रिलेटेड होता है। कुछ वो मूवमेंट जो हमारे कंट्रोल में होती है और कुछ वो मूवमेंट जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती है, यानी ऐच्छिक भी अनैच्छिक भी सब इसमें शामिल होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर तंत्रिका शब्द भी प्रयोग किया गया है। So yes, control and coordination में हमारा तंत्रिका, हमारा nervous system जो है वो हमारी हेल्प तो करता ही है, तंत्रिका हमारी विशेष रूप से नर्व हमारी जो है हेल्प करती है। याद करिए जब मैंने आपको आ, क्या पढ़ाया था, तो अगर आपने क्लास नाइन्थ में मुझसे कभी पढ़ा होगा तो मैंने आपको वहां पर सेल चैप्टर जब पढ़ाया था, सो बताया था कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका, क्योंकि बेटा nervous system यहाँ पर लिखा है ना, तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका तंत्र लिखा है, जो किससे मिलकर बना होता है बेटा, ये तंत्रिका कोशिकाओं से मिलकर बना होता है।
किससे मिलकर बना होता है? सो ये तंत्रिका कोशिकाओं से, नर्व सेल्स से मिलकर बना होता है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये मानव शरीर की बेटा सबसे लंबी कोशिका होती है। हमारे शरीर की लॉन्गेस्ट सेल या सबसे लंबी कोशिका ही तंत्रिका कोशिका होती है। ओके, सो जंतुओं में नियंत्रण तथा समन्वय तंत्रिका और पेशी ऊतक के द्वारा किया जाता है। आकस्मिक परिस्थितियों में गर्म पदार्थ को छूना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। हमें इसे पहचानने की तथा इसके अनुरूप अनुक्रिया की, है ना, आवश्यकता होती है। और हमारे पर्यावरण में सभी सूचनाओं का पता कुछ तंत्रिका कोशिकाओं के विशिष्टीकृत सिरों के द्वारा लगाया जाता है। अभी मैं आपको बताऊंगी वो सिरे कौन से हैं, है ना। लेकिन यहाँ पर तंत्रिका कोशिकाओं, नर्व सेल्स के बारे में बात हो रही है, क्योंकि यही फटाफट से जो इन्फॉर्मेशन होती है हमारे द्वारा किसी गर्म चीज़ पर हाथ लगना और ये पूरी इन्फॉर्मेशन तेजी से सर्कुलेट करना, फैलाने का काम करना और जिस जगह पे पहुंचना चाहिए वहां पर पहुंचाने में हमारी तंत्रिका कोशिका ही क्या करती है बेटा, सहायता करती है। नर्व सेल ही क्या करती है, हेल्प करती है। क्लियर? ये मानव शरीर की सबसे लंबी को, लंबी कोशिका है, लॉन्गेस्ट सेल होती है। लेकिन एक चीज का ध्यान और रखिएगा कि ये बेटा ऐसी कोशिका है जो कभी भी डिवाइड नहीं होती, यानी कि विभाजित नहीं होती है। समझे? ये हमारे शरीर की एक ऐसी कोशिका है जो कभी भी डिवाइड नहीं होती, यानी कि बेटा विभाजित नहीं होती है। ये केवल और केवल डेवलप होती है, विकसित होने का काम करती है। ओके, चलो अब बात आती है कि मैम ये दिखती कैसे है। तो भैया ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है, जिसे मैं प्रॉपर तरीके से आपको बनाकर ही इसके बारे में बताती हूँ। तो सुनो सुनो सुनो। और भाई जिन्होंने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, ठीक है। तो बेटा ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे और ये ऐसे, ठीक है। ये यूं गया, ये यूं गया और ये यूं ऐसा जाएगा, ये ऐसे जाएगा, ठीक है, ये यूं इस प्रकार से, ठीक है। चलो इस पूरे को अब हम क्या कर देते हैं, पैक कर देते हैं। इस तरह से इस पूरे को हमने क्या कर दिया, पैक कर दिया, ठीक है। यहाँ से इसे और यहाँ से इसे। अब हम क्या करेंगे, तो सुनो मैं आपको बताती हूँ। इनमें पता है ऐसे पतले पतले से द्रुमिकाएं निकली होती हैं, इंग्लिश में जिन्हें हम डेंड्राइट्स बोलते हैं। यही क्या है, द्रुमिकाएं, जो कि क्या कहलाती हैं, डेंड्राइट्स।
कहलाती हैं, ठीक है। यही क्या है, द्रुमिकाएं यानी कि डेंड्राइट्स। और क्या होते हैं, सबसे सेंटर में यहाँ पर न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक होता है, है ना। और बेटा ये जो थोड़ा सा ज़्यादा सा मोटा बन गया, एक्चुअली में इतना मोटा तो ये होता ही नहीं है, तो इसे थोड़ा सा सही कर देने दो मुझे, कुछ ऐसा ये जाएगा, ठीक है। अब मैं किस कलर से बनाऊं, रेड से बनाऊं क्या, है ना। यहीं पर क्या होते हैं, तो ये इस तरह से सेक्शंस में डिवाइडेड है, है ना। इस तरह से ये सेक्शंस में क्या होते हैं, डिवाइडेड होते हैं। समझ रहे हो, समझ रहे हो। ये बनाना भी सिखा रही हूँ मैं आपको, ताकि आपको ये बनाना भी अच्छे से आ सके। अब हमें क्या करना है, इसको यहाँ पर लेकर आना है, ठीक है। इसको हमें यहाँ पर इसके ये वाले सेक्शन को ऐसा, ये वाला सेक्शन ऐसा, ये ऐसा और ये ऐसा, ठीक है। सो ये है बेटा हमारा नर्व सेल, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, तंत्रिका कोशिका के नाम से जानते हैं। समझे? यही है क्या हमारी नर्व सेल, जिसे हम तंत्रिका कोशिका के नाम से जानते हैं, ठीक है। सुंदर दिख रही है ना, पता था मुझको, है ना। इसको थोड़ा सा और सुंदर बना दे। चलो अब कौन सा भाग क्या कहलाता है, सबकी नेमिंग बताऊं। यही है मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका, हमारे पूरे शरीर में ये भी फैली हुई सी होती है। इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, सो ये जो है भैया वो द्रुमिका कहलाती है, डेंड्रॉइड्स इंग्लिश में जिसे हम बोलते हैं। क्लियर? सबसे इस वाले सेक्शन को हम क्या बोलते हैं, सो ये है बेटा हमारा कोशिका काय। क्या बोलेंगे इसे हम, कोशिका काय बोल देंगे। एंड सबसे सेंटर में इस वाले पार्ट को हम न्यूक्लियस यानी कि क्या बोल देंगे बेटा, केंद्रक बोल देंगे। ये वाला सेक्शन हमारा पार्ट क्या कहलाएगा, अंदर के साइड क्या पाए जाते हैं, तंत्रिकाक्ष पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, तंत्रिकाक्ष, एक्सॉन जिसे हम बोलते हैं। और एक्सॉन यहाँ पर इसका ये अंतिम सिरा है, है ना, जिससे एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से बेटा जुड़ा हुआ होता है। और इनके बीच का जो स्पेस होता है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, सिनेप्स बोलते हैं। उसी के बीच के स्पेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, सिनेप्स बोलते हैं। सो ये था जल हमारा तंत्रिका तंत्र का इमेज। तो जल्दी से nervous system बना लें, nervous system बोल रहे हैं, तंत्रिका जो कोशिका उसकी इमेज है यानी नर्व सेल की, और इसे नोट डाउन कर लें। गन्ने का पेड़ ये बिल्कुल भी नहीं है। अब बात आती है तंत्रिकाक्ष और तंत्रिका का अंतिम सिरा, है ना। तंत्रिकाक्ष का ही अंतिम सिरा लिख दिया क्या मैंने, चलो मैंने बोला था, तो ये तंत्रिका का अंतिम सिरा। अब बात आती है ये ग्राही प्रायः हमारे ज्ञान इंद्रियों में स्थित होते हैं। जैसे ये हमारे अंदर के कर्ण, कर्ण बोले तो बेटा क्या होता है? सो कर्ण बोले तो कान। सो आंतरिक कर्ण बोले तो भैया अंदर के हिस्से की बात चल रही है, कान में। नाक, जिह्वा बोले तो भैया जीभ। रस संवेदी ग्राही भी होता है जो किस चीज में हेल्प करता है भाई? सो ये हेल्प करता है स्वाद का पता लगाने में, ठीक है ना। कुछ रस संबंधी संवेदी ग्राही भी होते हैं जो स्वाद का पता लगाते हैं, जबकि घ्राण ग्राही जो है वो किसका? गंध का पता लगाता है। ये सूचना एक तंत्रिका कोशिका के ध्रुमिका, ध्रुमा, ध्रुमा, ध्रुमाकृतिक सिरे के द्वारा या सिरे द्वारा उपार्जित की जाती है, जैसा कि चित्र ए में बताया गया है। और एक रासायनिक क्रिया द्वारा ये एक विद्युत आवेग जो है, है ना, इलेक्ट्रिक इम्पल्स जिसे हम बोलते हैं, फटाफट से ये इंफॉर्मेशन को ले लेती है, है ना। फिर ये ऐसे पहुंचाएगी, ऐसे करके क्या करता है, ये जो इंफॉर्मेशन है ये तेजी से जो है फैलाने का काम करती है। तो ये सूचना एक तंत्रिका कोशिका के ध्रुमाकृतिक सिरे के द्वारा उपार्जित की जाती है। ये आवेग ध्रुमिका से कोशिका काय तक जाता है, इससे किसके पास गया, कोशिका काय तक जाता है, और तब तंत्रिकाक्ष एक्सॉन में होता है। तंत्रिकाक्ष किसमें होता है, क्या तो तंत्रिकाक्ष यानी कि एक्सॉन में होता है ये, है ना, दोनों एक ही चीज है, अलग अलग नहीं है। अभी मैंने लिखकर बताया ना, पूरा अंदर के साइड है वो। सो आवेग जो है वो द्रुमिका से, डेंड्राइट से कोशिका काय तक जाता है और तब जो तंत्रिकाक्ष है उसमें ये होता हुआ इसके अंतिम सिरे तक पहुंच जाता है, यहाँ तक। एक्सॉन के अंत में विद्युत आवेग कुछ रसायनों के का विमोचन करता है। अब लास्ट में क्या होता है कि जो एक्सॉन होता है इसके अंतिम सिरे की बात करें या अंत में ये विद्युत आवेग कुछ रसायनों का क्या करता है, तो भैया विमोचन करता है। ये रसायन रिक्त स्थान या सिनेप्स को पार कर देते हैं, बिल्कुल सही बोला है। अब ये स्थान क्या करते हैं, तो ध्यान से सुनेंगे बेटा, ये रिक्त स्थान यानी बीच में जो स्थान था वो, जिसे हम क्या बोलते हैं, सिनेप्स, या फिर बेटा हम जिन्हें सिनेप्टिक दरार बोलते हैं, ये क्या कहलाती है, सिनेप्टिक दरार कहलाती है, इसको पार करते हैं। और अगली तंत्रिका कोशिका की द्रुमिका में इसी तरह का विद्युत आवेग प्रारंभ करते हैं। ये शरीर में तंत्रिका आवेग की मात्रा को किसको भैया, तो ये तंत्रिका आवेग की मात्रा को सामा, मात्रा की सामान्य योजना है। अंततः इसी तरह का एक अंतर्ग्रंथन सिनेप्स ऐसे आवेगों को तंत्रिका कोशिका से अन्य कोशिकाओं जैसे कि पेशी कोशिकाओं या ग्रंथि तक ले जाता है, जैसा कि चित्र बी में बताया गया है। तो हमने क्या देखा, तंत्रिकाक्ष का ये क्या है भाई, तो ये तंत्रिकाक्ष जो है ये तंत्रिका पेशीय संधि आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर पेशी फाइबर है, सेल यानी कोशिका है, और इन्हीं में ही हमें यहाँ पर इस वाले सेक्शन में माइटोकॉन्ड्रिया भी दिखा है।
सो आप फिर से सुनेंगे कि वो रसायन, ये रसायन जो है ये रिक्त स्थान या सिनेप्स को पार करते हैं और अगली तंत्रिका कोशिका की द्रुमिका में, है ना, नेक्स्ट जो हमारी न्यूरॉन होगी, नर्व सेल होगी, उसकी जो डेंड्राइट्स होगी, उसकी जो द्रुमिका होती है, उसमें इसी तरह का बेटा विद्युत आवेग वहां पर प्रारंभ करते हैं। ये शरीर में तंत्रिका आवेग की मात्रा की सामान्य योजना है। अंततः इसी तरह का एक अंत अंतर्ग्रंथन ऐसे आवेगों को तंत्रिका कोशिका से अन्य कोशिकाओं जैसे कि पेशी कोशिका या ग्रंथि कोशिका तक ले जाते हैं। अतः इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, बिल्कुल भी शॉक्ड होने की जरूरत नहीं है कि तंत्रिका ऊतक तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन के एक संगठित जाल का बना होता है। बिल्कुल सही बोला है, ये तो सो, सोचने मतलब शॉक्ड होना तो बहुत दूर की, आप सोच भी रहे हो ऐसा कि ऐसा क्यों है, तो आपको पता है कि बहुत सारी सेल्स, बहुत सारी कोशिकाएं ही आपस में मिलकर बेटा क्या बनाती हैं, ऊतक। तो अतः इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि तंत्रिका ऊतक तंत्रिका कोशिकाओं या न्यूरॉन के एक संगठित जाल का बना होता है और यह इंफॉर्मेशन को इलेक्ट्रिक इंपल्स के द्वारा शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में संवहित करने में, यानी उसको पहुंचाने में के लिए क्या होता है, विशिष्टीकृत होता है। चित्र ए को देखिए तथा इसके तंत्रिका कोशिका के भागों को पहचानिए। चित्र ए अभी हमने देखा था, आपके सामने अभी बताई थी वो इमेज, और तंत्रिका कोशिका के सभी भागों को पहचानिए, हमने वहां देख लिया, हमें कोशिका कहाँ मिला, हमें द्रुमिका मिली, तंत्रिकाक्ष मिला, है ना, कोई बल्कि केंद्रक भी मिला सबसे सेंटर में, सबसे बीच में। जहां सूचनाएं उपार्जित की जाती हैं, जिससे होकर सूचनाएं विद्युत आवेग की तरह यात्रा करती हैं, जान लिया हमने। जहां इस आवेग का परिवर्तन रासायनिक संकेतों में किया जाता है, जिससे ये आगे संचरित हो सके। अब बात आती है एक्टिविटी की तरफ, जो इसी से इस चैप्टर से रिलेटेड ही एक एक्टिविटी है और इस चैप्टर की पहली एक्टिविटी है। और आप तो बेटा जानते ही हैं कि ये चैप्टर हम पढ़ें और एक्टिविटी न आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। सो ये है हमारी क्रियाकलाप या एक्टिविटी 6.1। कुछ चीनी अपने मुंह में रखने को बोल रहे हैं और इसका स्वाद कैसा है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो चीनी स्वाद में कैसी होती है भाई? ऑब्वियसली मीठी होती है, है ना। अगर हम जैसे क्या करते हैं, कुछ चीनी को अपने मुंह में रखते हैं, कोई बोलेगा बताओ इसका टेस्ट क्या होगा, है ना, इसका टेस्ट क्या होगा। सो ऑब्वियसली हम क्या बोलेंगे कि भैया ये होगा स्वीट, यानी कि मीठा, क्योंकि चीनी कड़वी कहाँ से हो सकती है, है ना। और जीभ का कौन सा भाग देगी तो हमें पता ही है, ये क्या है, हमारी प्यारी सी जीभ है, और ये उसकी क्या है बेटा, टेस्ट बड्स है। और इनके जीभ के सबसे आगे के भाग से कौन सा टेस्ट आता है, सो वो स्वीट यानी मीठे का टेस्ट आता है। सो कुछ चीनी अपने मुंह में रखी और इसका स्वाद कैसा है, रख दी चीनी और बता दिया कि मीठा है।
अपनी नाक को अंगूठा तथा तर्जनी जो हमारी होती है, तर्जनी उंगली है, इससे दबाकर बंद कर दीजिए। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, अपनी नाक को अंगूठे से और जो तर्जनी उंगली से दबाकर बंद कर दीजिए, ठीक है। नाक बंद करने को बोल रहे हैं, ओवरऑल कुछ नहीं है ना, पूरी तरह से नाक को क्या कर देंगे भैया, हम बंद कर देंगे। अब फिर से चीनी खाइए, इसके स्वाद में क्या कोई अंतर है? मैं आपको बता दूं, हाँ डिफरेंस आएगा, डिफरेंस तो आएगा। जैसे अगर बोलेंगे कि क्या कोई अंतर है, सो यस डिफरेंस तो आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, खाना खाते समय उसी तरह से अपनी नाक बंद कर लीजिए तथा ध्यान दीजिए कि जिस भोजन को आप खा रहे हैं क्या आप उस खाने का पूरा स्वाद ले पा रहे हैं। तो हमने क्या जाना कि नाक बंद करने से, जैसे नाक बंद करके अगर हम कुछ खाएंगे तो थोड़ा डिफरेंस तो आता है, अंतर तो हमें देखने को मिलता है, है ना। जब नाक बंद होती है तो क्या आप चीनी तथा भोजन के स्वाद में कोई अंतर महसूस करते हैं? जी हाँ, बिल्कुल करते हैं। यदि हाँ तो आप सोचते होंगे कि यह क्यों होता है। बिल्कुल इस तरह के अंतर जानने के लिए और उस उनके संभावित हल खोजने के लिए पढ़िए तथा चर्चा करिए, जो कि मैं आपको अभी ऑब्वियसली सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगी कि क्या है इसके पीछे रीज़न, क्या थी इसके पीछे कहानी। इस चैप्टर में यही सब तो पूरा पढ़ना है, बट आप मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देंगे, आपको क्या लगता है क्या रीज़न रहा होगा कि टेस्ट में डिफरेंस तो आया होगा, है ना। नाक के बंद करने से, जैसे हमने अपनी नाक बंद कर दी और हमने अगर शक्कर लिया तो हमें माइनर डिफरेंस मिला, भोजन किया हमने खाना खाया तो माइनर डिफरेंस, तो रीज़न क्या था इसके पीछे, है ना। तो सुनो सुनो सुनो, हम प्रतिवर्ती क्रिया में क्या होता है ये जानने जा रहे हैं, बट आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। देखते हैं कि आपको क्या आइडिया लगा, क्योंकि जब मैंने मेन चीज़ बताई कि हाँ डिफरेंस तो होगा, ये पॉसिबल ही नहीं है कि सेम टेस्ट, नाक भी बंद कर दी तो सेम वही मीठे का ही टेस्ट आ रहा है, तो बस वही उसी के लिए आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। खैर रिफ्लेक्स एक्शन के बारे में जानते हैं बेटा। अब हम प्रतिवर्ती क्रिया में क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। क्या कहा मैंने आप सभी से कि रिफ्लेक्स एक्शन में क्या होता है, प्रतिवर्ती क्रिया में क्या होता है, इसके बारे में हम जानते हैं। पर्यावरण में किसी घटना की अनुक्रिया के फलस्वरूप अचानक हुई क्रिया की चर्चा करते हैं तो बहुधा प्रतिवर्त शब्द निकलता है। आप सिंपली ध्यान रखना बेटा, रिफ्लेक्स एक्शन मतलब एक अचानक से होने वाली क्रिया। क्या बोला है? रिफ्लेक्स एक्शन बोले तो एक अचानक से होने वाली क्रिया। हम कहते हैं आ, मैं प्रतिवर्त स्वरूप बस से कूद गया, या मैंने प्रतिवर्त स्वरूप आग की लौ से अपना हाथ पीछे खींच लिया, या मैं इतना भूखा था कि प्रतिवर्त स्वरूप मेरे मुंह में पानी आने लगा। इसका क्या अभिप्राय है बेटा? ये ऐसी चीजें हैं ना, ये ऐसी चीजें हैं कि ये बिल्कुल अचानक से होंगी, आपको बहुत विचार नहीं करना पड़ेगा, है ना। जैसे हमने क्या किया, आग की लौ में जैसे ही हाथ आया तो ऑब्वियस सी बात है कि हम उस पर हाथ ऐसे रखेंगे ही नहीं, हम उसे क्या कर लेंगे, पीछे कर लेंगे। वैसे ही अगर हम, क्या होता है, है ना, मैं इतना भूखा था कि भाई मेरे मुंह में जो है खाना देखते से ही क्या होने लगा, पानी आने लगा, या मैं इतना भूखा था मेरे मुख में पानी आने लगा। तो ये चीज़ ऑटोमेटिक होती है, ये नेचुरल है, है ना, ये अचानक से होने वाली प्रक्रिया, ठीक है। तो यही तो रिफ्लेक्स एक्शन है, रिफ्लेक्स एक्शन के कारण ही ऐसा होता है। पर इन सभी उदाहरणों में एक सामान्य विचार आता है कि जो हम करते हैं उसके बारे में विचार नहीं करते हैं, अपनी क्रियाओं को नियंत्रण में महसूस नहीं करते हैं। किसी गर्म चीज पे हाथ लगकर टकराना, जैसे कि लौ पे हाथ रखा और वो हमने पीछे कर दिया, तो पहले हाथ रख के ब्रेन ने सोचा नहीं कि गर्म चीज पे हाथ रखा है, ओ गॉड गर्म चीज पे हाथ रखा है, चलो पीछे करते हैं इसको, ऐसे नहीं सोचा, वो झटके से हाथ पीछे हो गया। फिर भी ये वे स्थितियां हैं जहां हम अपने पर्यावरण में होने वाले परिवर्तनों के प्रति क्या करते हैं, अनुक्रिया कर रहे हैं। इन परिस्थितियों में नियंत्रण एवं समन्वय कैसे प्राप्त किया जाता है, इस पर फिर से विचार करते हैं, जानते हैं। एक उदाहरण लेते हैं कि आग की लपट को छूना हमारे अथवा किसी भी जंतु के लिए एक दुराग्रही तथा खतरनाक स्थिति है। हम इसके प्रति कैसे अनुक्रिया करते हैं? भाई हाथ हटा लेते हैं ऑब्वियसली। एक सरल विधि है कि हम विचार करें कि हमें आघात पहुंच सकता है और इसीलिए हमने अपना हाथ हटा लिया, बिल्कुल सही। तब एक आवश्यक प्रश्न आता है कि ये सब सोचने के लिए हमें कितना समय लगेगा? बहुत कम। उत्तर निर्भर करता है कि हम किस प्रकार से सोचते हैं। और हम मान लीजिए कि देखो सबके सोचने का तरीका ऑब्वियसली अलग-अलग होता है। कुछ लोग जो है वो बिल्कुल शाय से पीछे कर लेते हैं, कुछ लोग जो है भाई वो थोड़ा सा स्लो पीछे करते हैं, तो हाथ जल जाता है ज़्यादा, होता है कि नहीं होता है, ये पर्सन टू पर्सन भी वेरी करता है। यदि तंत्रिका आवेग को शोर भेजा जाता है, जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं, तब इसी प्रकार के आवेग उत्पन्न करने के लिए मस्तिष्क द्वारा चिंतन भी आवश्यक है। विचार करना एक क्या होती है और जटिल क्रिया होती है, ठीक है, दैट्स इट. और ये वाला सेक्शन यहाँ पर कंप्लीट, ये वाला आपने जान लिया। और अब इसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। अतः ये बहुत सी, दैट्स इट मतलब आपका वो वाला सेक्शन खत्म। एंड uh, बहुत सी तंत्रिका कोशिकाओं के तंत्रिका आवेग की जो जटिल अनन्य क्रियाओं से ये जुड़ने के लिए बाध्य है। यदि ये वस्तु स्थिति है तो कोई आश्चर्य नहीं कि हमारे शरीर में सोचने वाले ऊतक जटिल रूप से व्यवस्थित न्यूरॉन के घने जाल से बने हैं। तो प्रतिवर्ती क्रिया आपको समझ में आ गई, आपको समझ में आ गया रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है। एक अचानक से होने वाली क्रिया होती है, मतलब ये ऐसी क्रिया है कि मस्तिष्क बहुत तेजी से निर्णय लेता है और ये पर्सन टू पर्सन पे डिपेंड करता है, क्योंकि कुछ लोग अपना दिमाग अच्छे से यूज़ कर लेते हैं और कुछ लोग यूज़ करना ही नहीं चाहते। सो जो यूज़ ही नहीं करना चाहते हैं, कई बार ऐसी स्थिति में जैसे हम लोग कुछ लोगों को बोलते हैं ना कि पागल है तूने ये ऐसे कैसे कर दिया, दिमाग नहीं लगा सकता था क्या, दिमाग नहीं लगा सकती थी, ऐसा कैसे कर सकता है तू, रीज़न है उसके पीछे। क्योंकि कुछ लोग हम जैसा सोचे सब वैसे ही सोचेंगे तो ये पॉसिबल नहीं है ना, इसीलिए गड़बड़े होती हैं।
खोपड़ी में अग्र सिरे पर स्थित है तथा शरीर के सभी हिस्सों से संकेत प्राप्त करते हैं तथा उन पर अनुक्रिया से पहले विचार करते हैं। निसंदेह ये संकेत प्राप्त करने के लिए खोपड़ी में मस्तिष्क का सोचने वाला भाग जो है, हमारी जो खोपड़ी है, हमारा जो मस्तिष्क है, सोचने वाला भाग तंत्रिकाओं द्वारा शरीर के विभिन्न भागों से जुड़ा होना चाहिए, बिल्कुल। एंड इसी तरह यदि मस्तिष्क का ये भाग पेशियों को गति करने का आदेश देता है, मसल्स को काम करने की इंफॉर्मेशन देता है, तो तंत्रिकाएं जो हमारी नर्व्स होती हैं, इन संकेतों को शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य करती हैं। हम किसी गर्म वस्तु को छुएं और हमें ये सब करना पड़े तो इसमें काफी समय लगेगा कि हम जलन महसूस कर सकते हैं। इससे शरीर के डिजाइन किस तरह इस समस्या का हल करती है, तो ऊष्मा के संवेदन के बारे में सोचने की अपेक्षा यदि जो तंत्रिकाएं ऊष्मा का पता लगाती हैं, हीट उसने ऑब्जर्व की, उन्हें उन तंत्रिकाओं से जोड़ा जाए जो पेशियों को गति कराती हैं, ये गति करती हैं, वैसे तो कराती हैं ही बोलेंगे, क्योंकि हमारी मसल्स जो होती हैं ये मूवमेंट में हेल्प करती हैं। कुछ मूवमेंट हमारे कंट्रोल में, कुछ नहीं है, जैसे हमारे बॉडी के इंटरनल मूवमेंट है ना, हमारे लिवर का काम होगा, हमारे किडनी हो गई, चाहे हमारा लंग्स हो गया, यह हमारे वश में नहीं है, ये अपने अकॉर्डिंग काम करते हैं। तो जो प्रक्रम आगाम संकेतों का पता लगाने तथा तदनुसार निर्गम क्रिया की को करने के लिए कार्य करता है, वह अति शीघ्र पूरा हो जाता है। आमतौर पर इस तरह के संबंधन को प्रतिवर्ती चाप कहते हैं, जैसा कि 6.2 में बताया है। इस प्रकार के प्रतिवर्ती चाप को संबंधन आगत तंत्रिका तथा निर्गत तंत्रिका के मध्य कहाँ होना चाहिए? तो सुनो, सबसे उपयुक्त स्थान शायद वही बिंदु होगा जहां सबसे पहले वे एक दूसरे से क्या करते हैं भाई, मिलने का काम करते हैं। सुग्राही यानी कि ऊष्मा त्वचा में ग्राही जो है, ये इंफॉर्मेशन इसने ग्रहण की, फिर उसके बाद ये इंफॉर्मेशन इससे होते होते यहाँ पहुंची मेरुरज्जु के पास, और इसने मस्तिष्क, अगर जिसे मस्तिष्क के लिए संदेश देना हो तो वो ऐसे जाएगा, और फिर क्या होगा, ये प्रतिसारण है, है ना, प्रतिसारण तंत्रिका कोशिका आपको यहाँ बताया जा रहा है, ये प्रेरक तंत्रिका कोशिका है। तो पहले इंफॉर्मेशन ऐसे जाएगी और फिर तेजी से इंफॉर्मेशन आएगी। तो व्यक्ति अपना जो हाथ है भुजाओं के माध्यम से, अपनी मसल्स के माध्यम से क्या करेगा, पीछे कर लेगा, क्योंकि उस पर तो हमारा कंट्रोल है ना। लेकिन बहुत जल्दी होने वाली ये क्या होती है बेटा, क्रिया होती है। पूरे शरीर की तंत्रिकाएं मेरुरज्जु में मस्तिष्क को जाने वाले रास्ते में एक बंडल में मिलती है। क्या बोल रहे हैं कि पूरे शरीर की जो तंत्रिकाएं होती हैं, यानी कि जो नर्व्स होती है ना, ये मेरुरज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड की अगर बात करें तो इसमें मस्तिष्क को जाने वाले रास्ते में एक बंडल में मिलती है। प्रतिवर्ती चाप इसी मेरुरज्जु में बनते हैं, है ना। जो प्रतिवर्ती चाप होते हैं वो एक्चुअली में स्पाइनल कॉर्ड में ही बनते हैं। स्पाइनल कॉर्ड कहाँ होती है, ये हमारा पूरा ब्रेन वाला सेक्शन है, यहाँ से ये स्टार्ट होती है और हिप के ठीक ऊपर तक बेटा ये होती है। अधिकतर जंतुओं में प्रतिवर्ती चाप इसलिए विकसित हुआ है क्योंकि इनके मस्तिष्क के सोचने का प्रक्रम बहुत तेज नहीं है, बिल्कुल सही।
वास्तव में अधिकांश जंतुओं में सोचने के लिए आवश्यक जटिल न्यूरॉन जाल या तो अल्प या तो अल्प है या तो फिर होता ही नहीं है। ठीक है, अब आते हैं आगे। अतः ये स्पष्ट है कि वास्तविक विचार प्रक्रम की अनुपस्थिति में प्रतिवर्ती चाप का दक्ष कार्य प्रणाली के रूप में विकास हुआ है। जटिल न्यूरॉन जाल के अस्तित्व में आने के बाद भी प्रतिवर्ती चाप तुरंत अनुक्रिया के लिए एक अधिक दक्ष प्रणाली के रूप में काम करता है। क्या आप उन घटनाओं के क्रम को खोज सकते हैं जो आपकी आंखों में तेज प्रकाश फोकस करने पर होती है? बिल्कुल खोज सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अब हम इसके आगे की कहानी को नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। हमने आज के सेशन में क्या पढ़ा? अच्छा, क्या आप उन घटनाओं के क्रम को सोच सकते हैं जो आपकी आंखों में तेज प्रकाश फोकस करने पर होती है? हमारी आंखों में जैसे ही तेज प्रकाश आएगा ना, तो हमारी आंखों के कुछ सेक्शंस है वो रिएक्ट करना स्टार्ट करेंगे। आयरिस अपना एक अलग काम करेगी, प्यूपिल अपना एक अलग काम करेगी और जो हमारी कॉर्निया है वो एक अलग काम करेगी। तो ये हमने ह्यूमन आई वाले सेक्शन में पढ़ा है, है ना। तो हमने क्या क्या जाना आज के सेशन में, तो सुनो सुनो सुनो, मैंने आपको एक ओवरव्यू चैप्टर का इंट्रोडक्शन दिया है, मतलब कुछ मिली जुली कहानी जानी, जंतु तंत्रिका तंत्र से संबंधित चीजें जानी। मैंने यहीं पर आपको किसके बारे में बताया, तो यहीं पर मैंने आपको हमारी नर्व सेल के बारे में बताया, ठीक है। हमने एक एक्टिविटी देखी जिसका एक प्यारा सा क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है ना, कि भाई क्यों होती है चीज़, और फिर मैंने आपको ये सारी चीज़ें क्या करी हैं भाई, एक्सप्लेन। सो आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। इसी के साथ साथ magnet brains के अदर प्लेटफॉर्म्स पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp. साथ ही साथ यूट्यूब पे आप हमारे सेशंस ले सकते हैं, एप्लीकेशन के थ्रू आप हमसे जुड़ सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी आप हमारी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। ई नोट्स और ई बुक की लिंक आपको मिलेगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये है बेटा हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के top courses, CBSE board, Delhi board, bihar board, UP board, mb board, Rajasthan board, Vedic maths crash course और स्पोकन इंग्लिश। सो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.